नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त अंकित और मैं अपने चैनल पे आप सभी का एक बार फिर से स्वागत करता हूं। दोस्तों काफ़ी लोग पूछ रहे थे कि जो हम लाइट एंड शेड्स के थ्रू जो पोर्ट्रेट करते हैं और जो खासकर मैं आपको दिखा रहा हूं पिछले कुछ दिनों में करके, हालांकि मैंने पहले भी बहुत सारे किए थे बट उस समय शायद आप लोगों ने उतना नोटिस नहीं किया होगा, तो आप लोगों के काफ़ी सारे क्वेश्चंस आ रहे थे इसके रिगार्डिंग। और इन्हीं क्वेश्चंस में से ज़्यादातर क्वेश्चन ऐसे हैं कि हम इस चीज़ की प्रैक्टिस कैसे कर सकते हैं, हम इस चीज़ को लर्न कैसे कर सकते हैं, क्योंकि ये बेसिक आउटलाइन drawing वाला तरीका नहीं है जो हम लोग बेसिकली करते हैं, जो बाकी आपने देखा होगा जैसे artist करते हैं, नॉर्मली आउटलाइंस ड्रॉ करते हैं फेस की और उसके बाद फिर उसमें वैल्यूज़ को अचीव करते हैं ग्रे वैल्यूज़ बढ़ा करके। लेकिन यहाँ पे क्या है, वैल्यूज़ को पहले अचीव किया जाता है एंड then subtraction method से उन वैल्यूज़ को कम करते चलते हैं इरेजर यूज़ करके और धीरे धीरे प्रपोर्शंस को निकाल के लाते हैं। तो शेडिंग से काम शुरू होता है और एंड होता है फीचर्स के ऊपर। वहाँ पे क्या होता है कि वहाँ पे आप फीचर्स पहले ही डिक्लेयर कर देते हैं कि यहाँ नोज़ बनेगी, यहाँ आइज़ बनेगी और फिर उसमें केवल वैल्यूज़ को ऐड करते हैं। बट यहाँ उल्टा है बिल्कुल, यहाँ पे आपने पहले वैल्यूज़ डाल दी एंड then आपने ये डिसाइड करना है कि फीचर्स इसके अंदर किस तरह से आएंगे लाइट एंड शेड्स को यूज़ करके। बहुत सारे artist हैं जो अभी भी इसी टेक्निक को यूज़ करते हैं क्योंकि ये मेथड ऐसा है कि जो आपके लिए उन artist के लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहता है, खासकर जिन्हें क्विक रिजल्ट्स लाने होते हैं, जिन्हें लाइव डेमोन्स्ट्रेशन करना होता है, या खासकर जिन्हें वैल्यूज़ के ऊपर जिन्होंने अच्छी स्टडी कर ली है, लाइट एंड शेड्स के ऊपर बहुत अच्छे से स्टडी कर ली है, तो उनके लिए ये मेथड बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त है। तो मैं आपको बताता हूँ आज तीन प्रैक्टिसेस जो आप करें, और अब मुझे लगता है कि इस तरह से अगर तीन प्रैक्टिस, क्योंकि इसकी प्रैक्टिस क्या की जाए ये लोगों को नहीं समझ में आ रहा है, क्योंकि आउटलाइन वाले में तो हम कहते हैं कि इमेज को अच्छे से देखिए या पेंसिल मेजरमेंट यूज़ करिए या ग्रिड मेथड यूज़ करिए, बट यहाँ पे एज सच कोई मेथड काम नहीं करता। तो क्या आपको स्टडी करना है उसके बारे में बात करता हूँ। इस drawing में आपको क्या करना है, कोई भी drawing लेते हैं, जैसे एक और drawing देखते हैं, जैसे ये अभी बनाया था, देखिए शेड्स पड़ रहे हैं, ग्रेफाइट है ये, ये ग्रेफाइट है, पहले वाला चारकोल था, और एक ही भी ड्रॉ किया था जो अभी लेटेस्ट ये भी ड्रॉ किया था, एक बेबी को फेस को ड्रॉ किया था, जो कि देखिए कितनी लाइट्स पड़ रही हैं इसमें, तो कितना अच्छा लग रहा है। तो क्या है बेसिकली फंडामेंटल, या फिर एक और देखते हैं, ये देखिए जैसे ये महादेव की drawing है, इस पर भी काफ़ी सारी लाइट्स और डार्कनेस दिखाई दे रही है, बहुत ही अच्छी तरीके से दिखाई दे रही है। आप देख सकते हैं किस तरीके की डार्कनेस और लाइट को हमने अचीव किया था और कंप्लीट किया था। आप जब ये आइडेंटिफाई कर लेंगे कि इस पूरे इमेज के अंदर आपको जो सबसे ज़्यादा, जैसे ये पोर्ट्रेट है, हालांकि इमेज तो नहीं है, लेकिन इस drawing में सबसे ज़्यादा डार्केस्ट एरिया कौन सा है, तो अभी आपको यहाँ पे दिख रहा होगा जैसे ये है सबसे ज़्यादा डार्केस्ट एरिया, देन ये है सबसे ज़्यादा डार्केस्ट एरिया, आइज़ के अंदर के दोनों एरिया डार्केस्ट हैं, नोज़ का पोर्शन, लिप्स का पोर्शन और ईयर का पोर्शन, और पीछे का ये बैकग्राउंड, बाकी सब जगह जो है वो लाइट एरियाज हैं। तो ये चीज़ समझने वाली बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि सबसे पहले हम क्या करते हैं, फर्स्ट स्टेप इसमें होता है कि हम डार्क एरियाज़ को सबसे पहले पेपर के ऊपर ला के रख देते हैं कि यहाँ यहाँ डार्क एरिया है, ये तो कंफर्म है, क्योंकि ये लाइन फिक्स नहीं है, ये लाइन इधर भी हो सकती है, इधर भी हो सकती है। जब हम सब्सट्रैक्शन करते हैं, जब हम इरेजर को यूज़ करते हैं और वैल्यूज़ को सब्सट्रैक्ट करते हैं, वहाँ से उठाते हैं, तब हम वो फिक्स करते हैं कि ये वैल्यू यहीं पर आनी चाहिए, फर्म होनी चाहिए। सपोज हम नेक्स्ट जो tutorial है वो इसका करते हैं, ठीक है। तो अभी ये फर्स्ट उसका इंट्रोडक्शन है ताकि आपको ये समझ में आ जाए कि कैसे करना है इसको। तो ये आप मान लीजिए ये एक इमेज है जो इसको हम ड्रॉ करेंगे नेक्स्ट एपिसोड में जब हम इसका करेंगे। तो इसमें देखिए आइडेंटिफाई कीजिए डार्क एरियाज कौन-कौन से हैं, ठीक है, और उन डार्क एरियाज को आप अपने पेपर पे रखिए। कोई भी आप इमेज ले लीजिए जिस, जिस इमेज में थोड़ी लाइट एंड शेड्स ज़रूर होनी चाहिए। बहुत अगर पूरा लाइट, अ, पोर्ट्रेट है तो फिर मज़ा नहीं आने वाला, तो थोड़ा सा लाइट एंड शेड्स होना चाहिए उसमें, वो ज़रूर देख लीजिएगा। सबसे पहला ऑब्जर्वेशन यही रहेगा कि डार्क एरियाज को आइडेंटिफाई कीजिए और पेपर के ऊपर प्लॉट कीजिए। सेकंड पॉइंट क्या है फ्रेंड्स कि आपको, अ, ब्लॉकिंग करके चलना है, मतलब एरिया को आइडेंटिफाई करना है एंड then उसको ब्लॉकिंग करना है कि आईज का पूरा का पूरा सॉकेट ड्रॉ करना है, आई को अलग से ड्रॉ नहीं करना है। इसी तरह से लिप्स के सॉकेट को ड्रॉ करना, नोज के, ईयर के, हेयर के को पूरा एक सॉकेट समझना है। जैसे कि यहाँ दिखाता हूँ मैं, ये वाली इमेज देखिए, यहाँ पे जो मैंने इमेज दिखाई है आपको, इसमें देखने की कोशिश करिए कि यहाँ पे बेसिकली क्या कर रहा है मैंने नोज़ के एरिया या आईज़ के एरिया को एज अ सॉकेट सोचा है कि ये पूरा का पूरा एरिया जो है आई के सॉकेट का एरिया है। तो सॉकेटिंग करना है, ब्लॉकिंग करना है पर्टिकुलरली एरियाज़ को, और ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर ये स्किप कर जाएंगे आप तो फिर आप उसको कंप्लीट नहीं कर पाएंगे। अब चलते हैं थर्ड की तरफ। थर्ड में क्या करना है आपको, जो लास्ट पॉइंट है, जो सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है, लास्ट पॉइंट है इस पूरे, अ, पोर्ट्रेट को drawing का, वो है अपने इरेजर को, या कोई Eraser pencil है आपके पास, या नॉर्मल इरेजर है, या नीडेड इरेजर है, कोई सा भी इरेजर है, उसको as a drawing tool use करना है, ना कि उसको as a erasing tool use करना है। मतलब वो आपके लिए एक drawing का मीडिया है, मतलब आपको उसके थ्रू लाइट्स को अचीव करना है और फिगर को निकाल के लाना है। सपोज जैसे आई के ऊपर में कुछ हाईलाइट्स पड़ रही हैं, जैसे मैं दिखाता हूँ, एक रेफरेंस लेते हैं यहाँ पे। सपोज ये है, ठीक है, तो यहाँ पे जो ऊपर लाइंस नज़र आ रही हैं आपको देखिए, या फिर यहाँ पे जो हाईलाइटेड एरिया है नोज़ के पास, ठीक है, तो इन सभी लाइंस को हम क्या करेंगे कि Eraser pencil या फिर नीडेड इरेजर या फिर कोई भी जो भी इरेजर आपके पास है, अगर आपके पास ये सब नहीं है तो नॉर्मल इरेजर को छोटे-छोटे पीसेस में कट करके आप उसको इरेजर बना सकते हैं, छोटे वाले फाइन वाले इरेजर बना सकते हैं, मोनो इरेजर बना सकते हैं। तो उसको क्या करना है आपको, उसमें वैल्यूज़ को निकालना है, वाइट लाइंस को ऑप्ट करना है। डार्क वैल्यू सबसे पहले आपने डिसाइड कर ली, उसके बाद फिर आपने उसमें ब्लॉकिंग करी। बाद जब आप वाइट Eraser pencil से आएंगे या फिर वाइट इरेजर या फिर नीडेड इरेजर किसी से भी आएंगे, तब जाके आप उसमें वाइट लाइंस को आइडेंटिफाई करेंगे। तो black and white and grey tones तीनों को कॉम्बिनेशन बनेगा और जाके तब जाके प्रपोर्शंस निकल के आएंगे। ये इतना आसान भी नहीं है कि अगर ये मैं कहूँ कि कोई भी बिगिनर शुरू करेगा और वो करने लग जाएगा, या फिर मैं ये कहूँ कि कोई भी एमेच्योर artist शुरू करेगा तो वो भी करने लग जाएगा। इस चीज़ में पर्टिकुलरली टाइम लगता है, काफ़ी समय लगता है प्रपोर्शंस को निकालने में, समझने में।
लेकिन ये ज़रूर है कि अगर इस तरह से आप करने लग जाते हैं तो आने वाले कुछ दिनों में आप एक बहुत ही उम्दा artist के तौर पे जाने जाने वाले हैं, क्योंकि ये टेक्निक जो है वो केवल जो art मास्टर्स हैं, जो जो art को एक नेक्स्ट लेवल तक ले जा चुके हैं, वो ही इसको यूज़ करते हैं, सब्सट्रैक्शन मेथड हो या फिर लाइट एंड शेड्स के थ्रू किसी भी पोर्ट्रेट को ड्रॉ करना। तो ये तीन पॉइंट्स, तीन फंडामेंटल बहुत ज़रूरी हैं, इसको हमेशा याद रखिएगा। पहला है डार्क वैल्यूज़ को आइडेंटिफाई करना, दूसरा है ब्लॉकिंग, और तीसरा है कि इरेजर को as a drawing tool use करना। मतलब एक आपके लिए जैसे पेंसिल एक drawing टूल है बनाने का है, उसी तरह से इरेजर भी यहाँ पे बनाने का काम करता है, मिटाने का काम नहीं करता है। अभी आपको केवल एक काम करना है जो आपके लिए एक तरीके से होमवर्क होगा। ये इमेज में आप इसमें देखिए कि डार्क वैल्यूज़ को आइडेंटिफाई करने की कोशिश कीजिए। ये इमेज या कोई भी इमेज आप ले सकते हैं, अगर ये इमेज आप ले पाएँ तो ज़्यादा अच्छा है। इसको ध्यान से देख लीजिए, इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं आप चाहें तो यहीं से। तो कुछ इस तरह की इमेज है, यहाँ से आप स्क्रीनशॉट भी इसको ले सकते हैं। तो अभी फ़िलहाल इतना ही फ्रेंड्स चैनल पे, और प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। मैं कोशिश करता हूँ आपको नई नई टेक्निक्स बताते रहने की, और व्यूज़, कुछ लोग बोलते हैं कि व्यूज़ उतने नहीं आते और ज़्यादा आने चाहिए, तो मुझे लगता है कि ये तो पूरी तरह से आप लोगों को टेक केयर करना चाहिए, क्योंकि मैं तो, मेरा काम तो है कंटेंट बनाना आपके लिए, और आपका काम है कि उसको वॉच करना, उसको देखना, क्योंकि मैं देखता हूँ क्वेश्चंस भी वही आते हैं जो कि मैं वीडियोज़ में बता रहा होता हूँ। तो आप अगर वीडियो को अच्छे से देखेंगे उसके पार्ट बाई पार्ट, इसीलिए मैं कोशिश करता हूँ रियल टाइम में डालने की, ज़्यादा से ज़्यादा ट्यूटोरियल्स डालने की, ना कि टाइम लैप्स वीडियो में ज़्यादा नहीं डालता इसीलिए। तो फिलहाल इतना ही फ्रेंड्स चैनल पे, प्लीज़ चैनल को अगर नए आए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और वीडियो को देखिएगा ज़रूर, तो इसको लाइक ज़रूर कीजिएगा फ्रेंड्स। एम करते हैं कि थाउजेंड लाइक्स आते हैं, चलिए देखते हैं कि थाउजेंड लाइक्स आते हैं कि नहीं। Thank you friends, thank you once again.